How to fix Realme 7 automatic touch problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है ऑटोमेटिक टच प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर पे। तो अगर दोस्तों आपके जो फ़ोन है उसमें ऑटोमेटिक टच होते हैं तो फिर दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम जो है आपकी स्क्रीन के वजह से हो सकती है। अगर आपने डिस्प्ले वगैरह चेंज किया है, टच वगैरह चेंज किया है, तो ठीक से चेंज नहीं होने की वजह से इस तरीके से कभी-कभी बिहेव करते हैं, ठीक है। और आपके जो फ़ोन स्क्रीन है उसको आप एक बार अच्छे से चेक करें कि वो जो है अच्छे से प्लेस्ड हुआ है या नहीं हुआ है अपनी जगह पर। तो अगर आपने डिस्प्ले या फिर टच चेंज किया है तो फिर दोस्तों कभी-कभी ऐसा बिहेव करते हैं आपके फ़ोन। लेकिन मान लीजिए आपने यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं किया है, फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको करना क्या है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आपने चेंज किया है डिस्प्ले स्क्रीन कुछ भी, तो आपको अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप उसी टेक्नीशियन को जाके पकड़िए, क्योंकि दोस्तों आपके जो फ़ोन है उसमें जो टच ऐड किया है वो दोस्तों डुप्लीकेट हो सकते हैं, ठीक है। तो उसके वजह से ऐसा बिहेव करते हैं आपके टच, तो आपको ये करना होगा। लेकिन मान लीजिए आपने अगर ताज वगैरह कुछ भी चेंज नहीं किया है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था, फिर भी ऐसा आ रहा है प्रॉब्लम, ठीक है, ऑटोमेटिक टच का, तो दोस्तों यहाँ पर क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, क्या क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं आप, सब कुछ आज के इस वीडियो पर हम डिस्कस करेंगे। तो जस्ट आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। अगर टच ऑटोमेटिक हो रहा है तो एक बार आप मोबाइल को रिस्टार्ट कर, रिस्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद आपका जो फ़ोन स्क्रीन है उसको अच्छे से एक कपड़े से वाइप कीजिए, ठीक है, अच्छे से वाइप कीजिए। अगर दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी पसीना वगैरह आपकी स्क्रीन पर चिपक जाते हैं तो ऐसा बिहेव करते हैं। तो फ़ोन स्क्रीन आपका बिल्कुल साफ़ होना चाहिए और फ़ोन स्क्रीन को एक बार आप पोंछ के देखिए अच्छे कपड़े से और उसके बाद चेक कीजिए, ठीक है। तो ऑटोमेटिक टच जो है इस तरीके से भी आप फिक्स कर सकते हैं। कई बार दोस्तों ऐसा रीज़न हुआ है मेरे साथ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और नेक्स्ट पे दोस्तों आपको क्या करना है, आप दोस्तों यहाँ पर ये चेक करें कि आपके फ़ोन पे अगर पानी वगैरह लग जाते हैं तो उसमें भी ऑटोमेटिक टच हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो प्रॉब्लम है वो छोटे-छोटे तरीके से भी हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये तो सिर्फ एक बेसिक सा नॉलेज है, ठीक है। मान लीजिए ऐसा कुछ भी नहीं है फिर भी आपको ऑटोमेटिक टच का इशू है, तो आप जाइए सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आप अपने स्टोरेज को ओपन करें, ठीक है। स्टोरेज ओपन करने के बाद दोस्तों आप ये चेक कीजिएगा कि आपके जो फ़ोन है, ठीक है, आपके जो फ़ोन है दोस्तों उसमें आ, कोई बैड एप्लीकेशंस है तो उसको आपको डिलीट करना होगा। साथ ही साथ अगर आपका स्टोरेज फुल है तो स्टोरेज वगैरह दोस्तों आप डिलीट कर लीजिए, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आपको करना होगा। तो स्टोरेज वगैरह दोस्तों आप चेक करें, अगर स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा फुल है तो एम्प्टी कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों आपको बैड एप्लीकेशन डिलीट करना होगा। अगर अनयूज़ एप्लीकेशन भी बहुत ज़्यादा है तो उसको भी डिलीट करना होगा। तो उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखें, ऑटोमेटिक टच का प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप सॉल्यूशन कर सकते हैं अपने ऑटोमेटिक टच प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। लेकिन दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर आपने करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप जो है दोस्तों यहाँ पर क्या कीजिएगा, सॉफ्टवेयर अपडेट, ठीक है, अबाउट फ़ोन पर जाइए, सॉफ्टवेयर अपडेट कर दीजिए। फिलहाल अभी दोस्तों यहाँ पर नेट कनेक्शन नहीं है, ठीक है, उसके वजह से सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, तो सॉफ्टवेयर अपडेट आप कर लीजिएगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह करने के बाद आप जो है चेक करके देखें, आपके जो प्रॉब्लम है ऑटोमेटिक टच का वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं भी होते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक टच का ये करने के बाद, तो आप दोस्तों क्या कीजिएगा, मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए, ठीक है। फैक्ट्री रीसेट करने का ऑप्शन जो है दोस्तों यहाँ पर है additional setting, backup and reset and then erase all data, ठीक है। तो जाके आप फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है, कुछ बग वगैरह हमारे ब्राउज़र पे आ जाते हैं, वायरस वगैरह, तो वो हमारे फ़ोन को जो है काफ़ी दिक्कतें दे सकते हैं। तो उसके वजह से हम जब रीसेट करते हैं अपने फ़ोन को तो कम्प्लीटली वो वायरस जो है डिलीट हो जाएगा और फिक्स हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। तो ये एक काफ़ी अच्छा सॉल्यूशन है, उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.